नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अमरे यूट्यूब चानल दुनियादारी एक्सपर ये जो आप फास्ट फारवर्ड में भागते हुए वीडियो को देख रहे हैं ये कम से कम मेन रोड से एक किली मुटर की दूरी है अब यहां से शुरू होती है बराधी की घाट चट जादा भीड बराधी में होती है जीजेगों को आप देख रहे हैं यही जगह है वो जहां पर सबसे जादा भीड होती है और यहां पर काफी पब्लिक आती है यहां पर देखने के लिए खास कर यहां पर बने हुए उस पंडाल को जो इस तरह का पंडाल यहां पर कहीं नही सिर्फ बराड़ी में ही बनाई जाती है और आप देख सकते हैं कि कितनी भीड़ा यहां पर कितने लोग उम्ड़े हुए हैं और वो देखिए यह है यहां का पंडाल इसके अंदर छटी मया के मुर्थी रखे गई है और यह काफी भब्य पंडाल बनाया गया है जिसे देखने के लिए भी लोग आते हैं और चट मनाने के लिए भी काफी लोग आते हैं यहां पर और वैसे भी बराड़ी का नाम ही बड़ा है कि यहांपर हर साल चट में सबसे ज़्यादा भीड़ लगती है ये सुनकर और भी ज़्यादा लोग आते हैं अब देख सकते हैं कितना भब ये पंडाल बनाया गया है काफी सुन्दर है यहां रात बर छट फुजा करने जो आते हैं वो रात बर यहां पर रहते हैं कई लोग घर भी चले जाते हैं और कुछ लोग रात बर घाट पर ही बिता देते हैं घर पर जाकर भी कोई सोता नहीं है छट में वहाँ पकवान शकवान प्रसाद के लिए तयार किया जाता है और सुबह तीन बजते ही फिर घाट के लिए रवाना हो जाते हैं चट पुजा करना काफी मुश्कील है भूखना पड़ता है इसमें अब देख सकते हैं कि कितनी भीड पंडाल को देखके आरीयर देखने जाविर है और इसके आज़ पास भी इसके रास्तों पर रोड पर काफी भीड लगी हुई है अब रख चट मनाने आए कि घुमने देखने आए आपके इसाब से यहाँ पर सबसे बड़ा चट कहां हो रहा है मैंने भी सुना है कि बराडी में सबसे ज़्यादा भीड होती है और यहां सबसे ज़्यादा बड़ा चट पुजा होता है मैंने भी देखा चारे तरफ घुमके आ रहा हूँ मैं सबसे ज़्यादा भीड यहीं दिखा मुझी सही है यहाँ पर काफी भीड है तो दोस्तो इसी तरह के वीडियो देखते रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल दुनियादारियक्स को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा बेल आइकन को भी क्लिक कर लिजेगा झाल झाल झाल